नमस्कार किसान भाइयों, आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने मनपसंद यूट्यूब चैनल indianagriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की फसल में दूसरी यूरिया कब दें और यूरिया के साथ साथ हमें कौन कौन सी खादों का प्रयोग करना चाहिए ताकि हमारे आलू का साइज भी बढ़े, आलू भी स्वस्थ रहे, पौधे भी मोटे रहें और हमारे आलू के अंदर कोई बीमारी भी नहीं आए किसान भाइयों। तो इस वीडियो में हम पूरी बात करेंगे, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहिए और जो किसान भाई चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को भी दबा दें ताकि हमारा आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। किसान भाई, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमें आलू की फसल में दूसरी यूरिया किस समय देनी चाहिए। तो जब किसान भाई हमारी आलू की फसल लगभग 35 से 40 दिन के अंतराल की होनी चाहिए, अर्थात 35 और 40 दिन के बीच हो किसान भाइयों, तो उस समय अपने आलू की फसल में हमें यूरिया का प्रयोग कर देना चाहिए। किसान भाई, जब हम आलू की फसल में दूसरी यूरिया देते हैं तो उस समय हमारे आलू में जो आलू का साइज होता है लगभग 30 से 40 ग्राम या 50 ग्राम तक का आलू हमारी फसल में हो जाता है किसान भाइयों। तो उसे फुलाने के लिए आलू को एक्स्ट्रा एनर्जी की ज़रूरत होती है जो हम अपने खाद के रूप में दे सकते हैं किसान भाइयों। तो किसान भाई, हम बात कर लेते हैं कि हमें आलू की फसल में यूरिया के साथ कौन-कौन से माइक्रोन्यूट्रिएंट या कौन-कौन सी खाद का प्रयोग करना चाहिए जिससे हमारे आलू का साइज बम्पर बने किसान भाइयों। किसान भाइयों, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से एक एकड़ की डोज बताऊंगा और मैं इसकी वीडियो के अंत में बताऊंगा कि कौन सी दवाई हमारे आलू में क्या कार्य करेगी, ताकि आपको भी लगे कि हाँ ये दवाई हमारे खेत में काम कर सकती है। और जो दवाई आपके खेत में लगी हुई पहले से है तो आप उसे ना लगाएं और आपको लगेगा कि हाँ ये दवाई वाकई में हमारे खेत में काम करेंगी किसान भाइयों। तो आपको सबसे पहले लेना है किसान भाइयों 50 से 60 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको यूरिया लेना है या नाइट्रोजन लेनी है। उसके साथ किसान भाई आपको लेना है जो माइक्रो न्यूट्रिएंट आता है, जो मिक्सचर वाली जिंक आती है, ये आपको 5 किलोग्राम लेनी है किसान भाइयों। क्योंकि 5 किलोग्राम इसलिए लेनी है, जो हमारे खेत के अंदर एक्स्ट्रा खाद पड़ी रह जाती है तो माइक्रो न्यूट्रिएंट हम डालते हैं तो ये पौधों को पूरी तरीके से तेज़ी से देने का काम करता है और उनकी भूख को बढ़ा देता है किसान भाइयों। दूसरा किसान भाइयों, आपको इसके अंदर ऐड करना है ह्यूमिक एसिड, ये आपको 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है किसान भाइयों। तीसरा किसान भाइयों, आपको इसमें ऐड करनी है बोरोन, जो 14.5% वाली आती है, ये आपको बोरोन ऐड करनी है। इसकी हम डोज की बात करें तो आपको 2 किलो प्रति एकड़ हिसाब से इसे डाल ले किसान भाइयों। और चौथा इसमें किसान भाइयों आपको आइटम ऐड करना है, ये आपको लेना है थाइमिथोक्सम, जो 25% वाला आता है या 30% वाला आता है, ये आपको 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, हम बात कर लेते हैं कि कौन सी दवाई या कौन सी खाद हमारे खेत में क्या कार्य करेगी। तो जो हमने नाइट्रोजन लिया किसान भाई सबसे पहले, ये हमारे पौधों की ग्रोथ को थोड़ी सी बढ़ाएगी और ग्रोथ में बढ़ाने के बाद में ये आलू का साइज़ है नीचे से उसे बढ़ाएगी और पौधों को काला करेगी और एकदम सी उसकी पत्तियाँ हरी भरी हो जाएंगी किसान भाइयों। जो सा हमने माइक्रो न्यूट्रिएंट लिया है ये हमारे पौधों को एक्स्ट्रा एनर्जी देगा या ताकत देगा और जो हमारे खेत के अंदर एक्स्ट्रा खाद पड़े रह जाते हैं उन्हें पौधों को उसकी भूख को तेज़ी से बढ़ा देगा किसान भाइयों। ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल जो हमने किया किसान भाइयों, जो हमारे पौधे के अंदर छोटे आलू होते हैं या जो बाद में नर निकलते हैं आलू बनते हैं, उन्हें तेज़ी से बनाएगा और ज़्यादा बनाएगा किसान भाइयों, उसकी जड़ का फैलाव करेगा ताकि पौधा दूर दूर से भोजन ले सके किसान भाइयों।
और जो हमने तीसरा जो आइटम बोरोन लिया किसान भाइयों, किसान भाइयों बोरोन का जो कार्य है ये आलू को फटने से रोकेगा और आलू के अंदर एकदम सानी लगा। जब हम आलू की खुदाई करेंगे तो आलू हमारा बहुत सफ़ेद निकलेगा, जिससे मार्केट में हमें बहुत अच्छे दाम मिल जाएंगे किसान भाइयों। जो हमने थाइमेथोक्सम का प्रयोग कर रहे हैं 500 ग्राम का, ये हमारे खेत में जो अंदर सूंडी होती है या मैमचा या गिनाड़ होती है, किसी प्रकार का कीट होता है, उसे तुरंत मार देगा, जिससे हमारे आलू के अंदर सोरी भी नहीं होगी, आलू के अंदर कोई गिनाड़ नहीं लगेगी, सूंडी नहीं लगेगी, यानी कोई भी कीट हमारे आलू के अंदर नहीं लगेगा किसान भाइयों। तो ये हमारे फसल के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ायदे करते हैं किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आपने ये पहले से लगा रखे हैं तो आप इनका प्रयोग ना करें या कम मात्रा में करें किसान भाइयों। आप किसान भाई हम बात करते हैं कि हमें इसे लगाना किस प्रकार से है। तो ये आपके पांच आइटम हो जाएंगे किसान भाइयों। पांचों आइटम को आप अच्छे से मिक्स कर लें और दोपहर के बाद में अपने खेत में बखेर दें और बखेरने के बाद आप उसकी सिंचाई कर दें किसान भाइयों। पहले तरीके में आप इस प्रकार से लगा सकते हैं। दूसरा तरीका यह है किसान भाई कि आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद आप इसे जहाँ से आप पानी चलाते हैं थोड़ा थोड़ा आप इसे एक डिब्बे से डालते रहें, जिससे ये घुलकर सीधा पौधों तक पहुंचता रहेगा और ये बहुत जल्दी से कार्य करेगा किसान भाई, क्योंकि डायरेक्ट ये घुल जाएगा और पौधों जड़ों में तुरंत पहुंचेगा, जिससे एकदम तुरंत कार्य करना शुरू कर देगा किसान भाइयों। और हमारे पौधे एकदम मस्त और ज़बरदस्त हो जाएंगे, हमारे आलू का साइज भी बढ़ेगा, आलू की संख्या भी बढ़ेगी और जो फसल है किसान भाइयों हमारी एकदम हरी भरी हो जाएगी। तो हमारी फसल के लिए दूसरी खाद बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, एक वरदान के रूप में कार्य करती है। तो आप इस प्रकार से अपने आलू की फसल को दूसरी खाद दे सकते हैं किसान भाइयों और समय से दे सकते हैं। यदि आप समय पर खाद देते हैं तो आपकी आलू की फसल एकदम बम्पर रहेगी और आपके जो फसल है वो एकदम भी मस्त और ज़बरदस्त रहेगी किसान भाइयों। तो किसान भाइयों आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी, यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching my video.